हेलो दोस्तों, मैं अमन वर्मा आपके अपने YouTube channel right to educate में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है बैड बैंक। हाल ही में आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास जी ने ये घोषणा की है कि हमें अपने एनपीए से निपटने के लिए नॉन प्रॉफिट एसेट जिसे कहते हैं, उनसे निपटने के लिए हमें बैड बैंक की अवधारणाओं पर विचार करने की आवश्यकता है। बैड बैंक की अवधारणाओं को समझने से पहले हमें एनपीए को समझना होगा। सरल शब्दों में कहे तो जब बैंक किसी व्यक्ति को लोन देता है तो कभी-कभी ऐसा होता है कि लोन लेने वाला इंसान बैंक को रेगुलर पेमेंट नहीं कर पाता है। यदि वह व्यक्ति नब्बे दिनों तक इसे उसे बकाया को बैंक को नहीं दे पाता है ब्याज और मूलधन के साथ, तो बैंक इसे एनपीए घोषित कर देता है। एनपीए को तीन श्रेणियों में वर्गीकृत किया जा सकता है। बारह महीने या उससे कम अवधि तक एनपीए के रूप में बने रहने वाली संपत्ति को हम सब स्टैंडर्ड एसेट्स कहते हैं। यदि अगर कोई संपत्ति बारह माह तक सब स्टैंडर्ड की श्रेणी में रहती है तो हम उसे डाउटफुल एसेट्स कहते हैं। यदि कोई लोन लंबे समय तक एनपीए घोषित कर दिया जाता है तो बैंक द्वारा इसके मिलने की उम्मीद कम, बहुत कम समझी जाती है, इसलिए बैंक इसे अपनी परिसंपत्ति से हटा देती है। जब किसी बैंक की एनपीए की समस्या जो है वो काफ़ी बढ़ जाती है, एक सीमा से अधिक हो जाती है, तब राज्य सरकार द्वारा इसे बैड बैंक का निर्माण करने के लिए कहा जाता है तथा जो कर्ज में फंसी जितनी भी बैंक्स हैं उन्हें एक निश्चित समय के लिए ये बैड बैंक अपनी लायबिलिटीज़ को बेच देती है। बैड बैंक केवल इन बैंकों की लायबिलिटीज़ की वसूली का कार्य करती है। इसके बाद जो एनपीए है उसकी समस्याओं से निपटने का भी काम करती है। बैड बैंक की अवधारणाओं को सबसे पहले उन्नीस सौ अट्ठासी में मेलोन बैंक के पीटर्सबर्ग मुख्यालय में प्रस्तुत किया गया था। इस तरह के कई बैंक पहले से ही फ्रांस, जर्मनी, स्पेन, पुर्तगाल जैसे कई देशों में काम कर रहे हैं। वर्तमान में हमारे देश में एनपीए से निपटने के लिए दो तरह की व्यवस्था है, asset reconstruction company, asset management company. ये कंपनियां डूबे हुए कर्ज की रिकवरी का काम करती है। यदि रिकवरी ज़्यादा हो जाती है तो ये इन कंपनियों का जो बैंकों के साथ डील होता है उसके अकॉर्डिंग आय का वितरण कर लिया जाता है। ऐसी ही डेली अपडेट्स पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमें एफ बी, इंस्टा और टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।